Hey guys welcome back to my channel. So आज हम बनाने वाले हैं एकदम ढाबा स्टाइल punjabi dum aloo की रेसिपी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई में हम ले लेंगे दो छोटे चम्मच तेल। इस तेल में हमें आलू को फ्राई करना है। मैंने यहाँ पे जो छोटे छोटे आलू होते हैं वो लिए हैं, उनको एक विसल लेके कुक कर लिया है और उनके छिलके निकाल लिए हैं। अब इनको हम तेल में फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई नहीं करना है। मसाले डालेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। नमक डाल देंगे इसमें हम स्वाद के अनुसार। लगभग चार से पाँच मिनट के लिए इसको हम अच्छे से तेल में कुक कर लेंगे और उसके बाद इसको हम साइड में निकाल देंगे। बहुत ही सुंदर कलर आया है। अगर आपके पास छोटे आलू नहीं है तो आप बड़े वाले आलू के चार टुकड़े करके यूज़ कर सकते हैं। अभी उसी कढ़ाई में हम दो बड़े चम्मच तेल ले लेंगे। तेल गर्म होने के बाद उसमें ऐड करेंगे जीरा, हींग डाल देंगे एक चौथाई छोटा चम्मच। अब इसमें हम ऐड करेंगे कद्दूकस किया हुआ प्याज, हरी मिर्च, लहसुन और अदरक। रॉनेस निकल जाने तक इसको हम कुक कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे दो बड़े टमाटर कद्दूकस किए हुए, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और गरम मसाला। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अभी इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और टमाटर को अच्छे से कुक होने देंगे। जब टमाटर अच्छे से कुक हो जाएगा तो इसमें हम ऐड करेंगे एक कटोरी दही। दही को जब आप ऐड करिए या तो आप गैस के फ्लेम को बंद कर दीजिए या इसको आप कंटिन्यू चलाते रहिए ताकि जो दही है वो फटेगा नहीं। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे पानी, लगभग एक कप, और इसको हम अच्छे से कुक होने देंगे। दो से तीन मिनट इसको आप अच्छे से कुक करिए, ऑयल साइड्स पे निकल जाएगा। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से बहुत अच्छी फ्रेगरेंस आती है, बहुत अच्छा स्वाद आता है। अभी इसमें हम ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई किए थे वो आलू, और लगभग आठ से दस मिनट के लिए आलू को इसमें कुक होना देना है ग्रेवी में, ताकि जो फ्लेवर्स है वो आलू में बहुत अच्छे से आ जाए। सो आठ से दस मिनट ये अच्छे से कुक हो जाएगा। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे क्रीम। घर की मलाई यूज़ कर रही हूँ मैं, लगभग दो से तीन टेबलस्पून हम इसमें क्रीम डालेंगे। बहुत ही टेस्टी और ढाबा स्टाइल हमारे punjabi dum aloo बनकर रेडी हो गए। ज़रूर ट्राई कीजिए रेसिपी। Thanks for watching.